काफ़ी लोगों को मैंने सुना है कि उनके शॉर्ट्स के वीडियो वायरल नहीं हो रहे हैं। अब क्यों नहीं हो रहे हैं, ये उनकी गलतियों की वजह से हो रहा है। उसमें काफ़ी लोग क्या गलतियां करते हैं, आज उसी टॉपिक के बारे में हम लोग आज डिस्कस करेंगे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपना channel.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Welcome back to my channel wings of life. आप लोग कैसे हैं? I hope आप सब लोग ठीक होंगे। तो आज मैं आपको जो टॉपिक बताने वाला हूं वो टॉपिक है कि शॉर्ट्स वीडियो को वायरल कैसे किया जाए। आज मैं आप लोगों को कुछ टिप्स बताऊंगा, उन टिप्स को आप यूज़ कीजिएगा आपके वीडियो में। मैं आपको गारंटी देता हूं कि आपके वीडियो वायरल ज़रूर होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला टिप्स जो कि है आपकी वीडियो का रेशियो। जब भी, भी आप लोग शॉर्ट्स वीडियो रिकॉर्ड करते हैं तो नाइन रेस टू सिक्सटीन करके, काफ़ी लोगों को मैंने देखता है वो सिक्सटीन रेशियो नाइन में रिकॉर्ड कर लेते हैं और अपलोड करते हैं। इसकी वजह से क्या होगा, जो youtube shorts का जो सेक्शन होता है उसमें YouTube आपके शॉर्ट्स को आगे भेजेगा ही नहीं, क्योंकि आपका रेशियो ही सिक्सटीन रेशियो नाइन है, जबकि उसका रेशियो होना चाहिए नाइन रेशियो सिक्सटीन करके। तो आगे से ध्यान रखना। तो जब भी, भी आप लोग आपके शॉर्ट्स को अपलोड करते हैं तो उसमें आप लोग टेक्स्ट करके पक्का अपलोड कीजिएगा। टेक्स्ट लिखना पड़ेगा आप लोगों को, चाहे आप लोग तो ऊपर भी लिख सकते हैं नीचे भी लिख सकते हैं। तो जब भी, भी कोई नया क्रिएटर आपके शॉर्ट्स को देखेगा तो वो सबसे पहले आपके टेक्स्ट को देखेगा, क्योंकि YouTube की पॉलिसी है कि वो जो शॉर्ट्स का सेक्शन होता है ना उसमें वो आपके शॉर्ट्स को टेक्स्ट के थ्रू दिखाता है। तो जब भी, भी कोई नया क्रिएटर स्क्रॉल डाउन करता है शॉर्ट सेक्शन में तो वो सबसे पहले क्या करता है, आपके टेक्स्ट को देखता है। अगर आप लोग टेक्स्ट में कुछ सस्पेंस लिखेंगे तो कोई भी नया क्रिएटर आएगा पक्का क्लिक करेगा आपके शॉर्ट्स के वीडियो को। तो ये मेरा दूसरा टिप्स था। तो जब भी, भी हो सके आपके शॉर्ट्स के वीडियो में टेक्स्ट जरूर लिखना। और अब जो तीसरा टिप्स है वो है आपका टाइटल। आप लोगों को ये मैं बताता हूं कि जब भी, भी आप लोग टाइटल लिखते हैं तो उसमें दिया जाता है कि आपको हंड्रेड वर्ड्स लिखने हैं। हंड्रेड से ज़्यादा वर्ड्स लिखेंगे तो वो एक्सेप्ट नहीं होगा। तो आप लोगों को सौ के सौ वर्ड नहीं लिखने हैं, आपको कम से कम बीस से लेकर तीस वर्ड के अंदर ही लिखना है टाइटल। अब काफ़ी लोगों को मैंने ये सुना है बोलते हुए कि टाइटल से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ऐसा नहीं है। जब भी, भी कोई भी नया क्रिएटर आएगा आपके वीडियो को क्लिक करेगा तो वो आपके टाइटल को ज़रूर देखेगा। तो जो आपका टाइटल है वो बीस से लेकर तीस वर्ड के बीच में ही लिखना आप लोग। वो है आपका हैशटैग। मैंने काफ़ी लोगों को देखा ये गलती करते हुए कि लोग अच्छे से हैशटैग नहीं डालते हैं, कुछ भी हैशटैग डाल देंगे, जबकि वो उनके टॉपिक से रिलेटेड नहीं होगा तो भी वो कोई भी हैशटैग डाल देंगे। ऐसा नहीं है। जब भी, भी आप लोग टाइटल लिखते हैं ना, टाइटल लिखने के बाद आपको लिखना है hashtag S H O R T S.
शॉर्ट्स लिखना है। Then दूसरा जो हैशटैग है वो है youtube shorts, और जो तीसरा हैशटैग है वो है शॉर्ट्स फीड करके। ये तीनों के तीनों हैशटैग आपको लिखने हैं। इससे क्या होगा, आपका जो शॉर्ट्स है वो शॉर्ट्स सेक्शन में ज़रूर जाएगा और आपके वायरल होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। आपको मेरी ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। तो अगर आपको ये मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो आप लोग एक काम कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में पक्का बताइएगा, और मेरी वीडियो की वजह से आपको जो इन्फॉर्मेशन जानने को मिल रही है वो भी हमें कमेंट बॉक्स पे पक्का बताइएगा। तो आज के लिए फ़िलहाल मैं आपको इतना ही बताना चाहता था कि आपके जो शॉर्ट्स के वीडियो हैं वो वायरल कैसे करें। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। और हाँ, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाके सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, जिससे हो सके मैं डेली की डेली जो भी वीडियो डालूंगा इन्फॉर्मेशन वाली वो आपको जल्दी ही मिलेगी। तो चलिए तब तक के लिए टाटा बाय बाय।